प्र्थ यूं कैसे हो आप लोग चलिए आज हमारा जो नहीं टापिक है अभी जो हमने लाश्ट टापिक था हमारा कहता है डिफाइन चर्ट आप अब हमें काम करेंगे कि ये जो दीफाइन चाऀड आपकाउंट और उसके और असजम्ट भी तो करना होगा जैद मेंस हमें हमें अपने सिस्टम को से क使्टम को यह बताना होगा तो हमारा जो topic है assign company code to chart of account, that means जो अभी हमने इससे पेहले topic में, topic number 5 में जो भी हमने chart of account बनाया था उसको अब हम असाइन करेंगे अपनी कंपनी के लिए यानि हम अपने अब SAP को यह बताएंगे कि कैसे हमें यह जो हमने बनाया है चार्ट आपकाउंट एक किस कंपनी के लिए है तो उसके लिए क्या करना होगा go to easy access easy access me put area SPRO oh it's a broken that means that the connection has been broken so now I have to log in again no issue SPRO IMG reference अब इसके लिए हम क्या करेंगे स्थीक उसी तरीके से जो लास्ट पात था जब हमने डिफाइन चार्ट आफ अपकाउंट किया था वसाइन चार्ट आफ अपकाउंट ठीक वही पात होगा फैनेंसियल अपकाउंटिंग जर्नल लेजर master data profit and loss account preparation added chart of account in the last time किया था अब हम करेंगे assign chart of account OB 62 अगर हम इसकी बात करें तो हमारा जो T code होगा OB 62 if you want to see what about what is the T code of the just click on the additional information display and IMG activities now you can see there one column has been added here it's working slow now okay now you can see here OB 62 is the last four digit of this transaction and is our T code OB 62 okay assign now click execute click on execute you can see here there is a no option to create a new entry इस समय हमें क्या करना होगा click on the position to find out the our company code our company code is 6600 जैसे ही मैंने 6600 किया तो आप देखोगे क्या कि हमारा जो यह है हमारी company आ गई यहां पे हमें chart of account define करना होगा तो हम अपने से समय जाए तो हमने chart of account हमने Excel में क्या बनाया था 6600 अब चाहूं तो मैं यहां पे 6600 पुट कर सकता हूँ otherwise आपके लिए आप यहां पे क्लिक करो सर्च करो सर्च करके भी आप कर सकते हो यहां पे आपने सर्च किया सर्च करने के बाद क्लिक on the find button 6600 it will move on the debt whatever you have created a chart of account it will move on 6600 you can see here the chart of account for Tata Motors just recently हमने यह बनाया था अब हम इसे क्या करेंगे क्लिक करके हमने select कर लिया now click on the enter or save button जैसे हमने save किया यह हमारा save हो गया यानि क्या हो गया हमारा यह activity भी perform हो गई ठीक है यह वाला जो activity थी यह हमारी डन हो गई ठीक है तो हमने क्या किया असाइन company code to chart of account भी हमने असाइन कर लिया ओके गाईस तो आज के लिए इतना यह topic यहींपर करेंगे जो दो to已經ध्किया पे मारा गया जो को भी हुआ फिद करेंगे सब्सक्वार, का ओए लिसको, मैं असक् SugarOUण से hearts जो करेंगे सर दो करादा लिए सर दो सिंद्य irr